गाउं के दबंगोज ने प्रधान के साथ मिलकर महिला के खेत में कोट सेश्टे के बावजूर बना दिया रास्ता ताजा मामला कुंडा तसिर के तारापूर का नई का है गाउं के ही निवासि महिला राजकुमारी का आरोप है की प्रधान के साथ मिलकर गाउं के दबंगों ने उसकी खेती की जमीन पर अवेद रास्ता बनवा दिया वहीं रास्ते के लिए उसके पडोसी की जमीन पर भी कपजा कर लिया गया है जबकि वहां किसी तरह का कोई रास्ता नहीं है पिडित राजकुमारी ने जिलादिकारी से राजोसी टिम भेज कर रास्ते को हटवाने की मांग की है आकोदादे की जब से रास्ते को लेकर परोसी दबंग पुरित महिला को परसान कर रहे हैं तबी से महिला जिले के पुलिस अधिकारियों के चक्कर लगा रही है लेकिन उसे अभी तक कोई नयाय नहीं मिला पुरा मामला महारा सरकार ये है कि वहां पर हमारी दोरों तरा से भृधरी जमीन में जबर्यक्ति दंबर में इसे परढ़ा में रस्ता निकाला गया और हम लोग की फरसातन खोई सुनवाई नहीं कर रही है अलों भी खोज़वा दिया वह मकान भी बनाते पसुत ले उसको भी तोला जए दो चार जावन भी जानमर भी ख़ग गए अम्मारने के लिए ठंकी भी दे रहे हैं जेल में वहां फुलीस के नद्द्यक जाते हैं तो पकरदारी हो इस ठाने में भी आप लोग गयते हैं आपनों को ही बंद कर देते हैं बंद कर देते हैं वो रुपिया पाए है जाजी पुड़ा फोर्स उनके साथ में लगी होई है पढ़ान जी के क्या नाम है भजन सुबन किस गाओं के पढ़ान है तारापुर कनाई जिलाफू ठाना भाग रहा है ताफिर कूंडा जिला पर जानवार जियाने के लिए कितने दिन से आप लोगों को परिशान किया जा रहा है यह परसान करता है आज दो महीने से हमारी जमीन का इस्टे है तब नहीं मानत है इस्टे के बावजूद भी जो है परदान ने परदान है तब है जबराई जबर्यस्ति लेके हैं प्लीप ठाना सबागे हैं उतार खुदवाईदान रुकी जबर्यकरवाई लिए जबर्यकरवाई